इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने फेसबुक के पेज को परमानेंटली डिलीट कैसे कर सकते हैं। फेसबुक के पेज को ना जैसे आप अपनी फेसबुक की आईडी को ओपन करेंगे तो आपने अपने पेज को स्विच कर लेना है प्रोफाइल में। यहाँ से टॉप पे क्लिक करेंगे तो ये देखिए सुफियान इसका नेम है और ये मेरा पेज है। नीचे आपको जो है ना पेजेस में भी दिख रहे होंगे, अगर यहाँ पर भी नहीं तो नीचे आपने सीधा पेजेस के बटन पर जाना है और यहाँ पर जो भी आपके पेज होंगे वो दिख जाएंगे, क्योंकि हम जो है ना बाय डिफ़ॉल्ट पेज पर हैं। और यहाँ से हम क्लिक करते हैं तो हमें दिखा देगा नीचे वाली हमारी आईडी और ऊपर वाला पेज है, तो हम पेज में खड़े हैं। ठीक है, तो आपने पेज में आ जाना है, पेज को जिसको डिलीट करना चाहते हैं परमानेंटली। यहाँ से फुल स्क्रॉल डाउन करना और लास्ट में आपको एक ऑप्शन दिखेगा सेटिंग एंड प्राइवेसी। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपने दोबारा सेटिंग के बटन पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ से फर्स्ट वाला ऑप्शन है पेज सेटिंग, आपने इसके ऊपर क्लिक कर देना है। नाउ जैसे ये वाली सेटिंग खुल जाएगी पर्सनल इन्फॉर्मेशन, तो इसमें आने के बाद आपने सबसे नीचे चले जाना है। वहाँ पर जो है ना आपको एक ऑप्शन दिखेगा एक्सेस एंड कंट्रोल, मतलब यहाँ से हमारा डेटा शेटा कंट्रोल होता है, तो आपने इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे इस बटन के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये वाला एक ऑप्शन खुलेगा डीएक्टिवेशन और डिलीशन, तो इसके ऊपर आपने कर देना है क्लिक। अब हम जो है ना परमानेंटली डिलीट करना चाहते हैं तो हमें जो है ना फर्स्ट वाला ऑप्शन नहीं, क्योंकि फर्स्ट वाला है डीएक्टिवेट टेम्परेरीली, तो हमें दूसरे वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है जिसका नेम है डिलीट पेज। इसके ऊपर सेलेक्ट करना है। इसके बाद नाउ हमने कर देना है यहाँ से कंटिन्यू। कंटिन्यू करेंगे तो यहाँ से हमें फेसबुक रीज़न पूछ रहा है कि आप अपने पेज को परमानेंटली डिलीट क्यों करना चाहते हैं। तो यहाँ से आप कोई भी रीज़न दे सकते हैं, जैसे कि I have a personal account या मतलब I spend too much time on Facebook, हम यही रीज़न सेलेक्ट कर देते हैं। तो यहाँ से अब जो है ना हमने करना है सिंपल कंटिन्यू। तो जैसे ही कंटिन्यू के बटन पे क्लिक करेंगे तो ये यहाँ से सारी इन्फॉर्मेशन जो है ना खुल के आ गई। अब हमें कह रहा है कि अपने जो है ना पेज को आप इंफॉर्मेशन को डाउनलोड करना चाहते हैं डेटा, तो आपने जो है ना डाउनलोड इन्फो के बटन पे क्लिक कर देना है। तो हम जो है ना हमें तो कोई ज़रूरत नहीं है, अगर आप ट्रांसफ़र करना चाहते हैं इन्फॉर्मेशन तो ट्रांसफ़र इन्फो के बटन पे क्लिक कर देना है, लेकिन हमें कोई भी चीज़ नहीं चाहिए, बस हमें सिर्फ और सिर्फ अपने अकाउंट को परमानेंटली डिलीट करना है। तो इसके लिए आप कर देंगे कंटिन्यू के बटन पर क्लिक। और यहाँ पर सबसे इम्पोर्टेंट बात कि जिस आईडी पर ये पेज बना हुआ है तो उसका आपको पासवर्ड लाजमी आना चाहिए। तो इसने आईडी वो ला करके रख दिया, मतलब जिस आईडी पे हमारा ये पेज बना हुआ है ना तो उस आईडी का नेम है सुफियान सैफ़ी। तो इस पे यहाँ से करेंगे इंटर पासवर्ड और आपने अपनी आईडी का पासवर्ड लिख देना है। अगर नहीं आता तो आप जो है ना फॉरगेट कर सकते हैं, लेकिन पासवर्ड आता होगा तो ही आप जो है ना इसको डिलीट कर सकते हैं। इसके अलावा कोई भी दूसरा रास्ता जो है ना वो नहीं है। तो जैसे आपने अपनी आईडी का पासवर्ड लिख देना है तो हमने करना है कंटिन्यू के बटन पर क्लिक। और यहाँ पर बात ध्यान दें, जैसे आप कंटिन्यू के बटन पे क्लिक करेंगे तो आपका अकाउंट डिलीट हो जाएगा। सॉरी अकाउंट नहीं बल्कि फेसबुक का पेज, और वो अकाउंट जो है ना ऐसे ही खड़ा रहेगा, उसे कोई भी टेंशन नहीं आएगी। तो अब ये परमानेंटली डिलीट हो चुका होगा, कोई भी अब इसे वापस नहीं ला सकता है। नाउ अब अगर आपका कोई भी सवाल हो इससे रिलेटेड तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं। अब अगर आप फेसबुक से ऑनलाइन पैसे कमाना चाहते हैं तो इस वाले वीडियो के ऊपर क्लिक करें।